Hello dear students, welcome to ATP star. Hoping that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज के इस सेशन में हम लोग देखने वाले हैं एक बहुत ही interesting concept of organic chemistry, जो है R and S configuration. R and S configuration को किस तरीके से हम बहुत ही कम समय में निकाल सकते हैं, what is the way, कोई ट्रिक, एवरीथिंग इस छोटे से वीडियो में आप सभी को समझ में आने वाली है। तो क्या आप सभी तैयार हैं? तो कॉपी पेन बच्चों लेके साथ में बैठिए, क्योंकि उसी से ही आपको समझ में आएगा, सिर्फ देखते रहने से काम नहीं चलने वाला। तो सेशन को शुरू करने से पहले बच्चों लूंगा मैं प्रभु का नाम, भगवान का नाम बोलूंगा, जय श्री राम। आप सभी भी कमेंट सेक्शन में अपने भगवान का नाम जरूर लिखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले r s configuration का मतलब क्या है? तो देखो, यहाँ पे सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास होता है एक कायरल सेंटर। अब जैसे कि आप देख सकते हो ये सेंटर कायरल है। कायरल सेंटर क्या है ये ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए, इससे रिलेटेड वीडियो मैं बना भी चुका हूं। अब कायरल सेंटर होने के कारण यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या है, थ्री डायमेंशन में हो सकता है ये जो क्लोरीन आपको दिखाई दे रहा है थ्री डी में, या तो ये अबव the plane यानी तुम्हारी तरफ हो सकता है आ रहा हो, या हो सकता है ये वेज की बजाय डैश में आ रहा हो यानी बिलो the plane हो। यानी इस कायरल सेंटर के across there are two possible configurations, arrangements. तो थ्री डायमेंशन में अगर हम देखें तो इन दोनों में डिफरेंस आ रहा है, एक में क्लोरीन आगे है तो एक क्लोरीन पीछे है। पोजीशन वाइज डिफरेंस नहीं आ रहा। पोजीशन वाइज अगर देखा जाए तो दोनों ही केसेस में सेकंड पोजीशन पे क्लोरीन आ रहा है, लेकिन आप डायरेक्शन वाइज देखें तो डायरेक्शन चेंज आ रहा है। तो कायरल सेंटर की बेसिकली दो कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है। अब उन दो कॉन्फ़िगरेशंस को हमें कुछ नाम तो देना होगा ना, नहीं तो ऐसे ही हम हवा में कुछ भी बोलेंगे तो काफ़ी ऑकवर्ड हो जाएगा ना कि ये सी एल वेज में है, ये सी एल डैश में है, ये क्या सेंस हुआ। तो कायरल सेंटर के अक्रॉस जो चार ग्रुप्स लगे होते हैं उस पर्टिकुलर अरेंजमेंट को या तो हम आर नाम देंगे या उस अरेंजमेंट को हम एस नाम देंगे। तो r s configuration हमें किस बारे में बताता है बच्चों? ये हमें कायरल सेंटर के अक्रॉस जो चारों ग्रुप्स लगे होते हैं उन ग्रुप्स की अरेंजमेंट के बारे में, थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट यानी कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बताता है। तो it is defined for chiral centre. दो पॉसिबिलिटी इसमें रहेंगी, ये मैंने बता दिया, या तो होगा आर कॉन्फ़िगरेशन या होगा एस कॉन्फ़िगरेशन। अब ये आर क्या है भाई? देखो आर का ना फुल फॉर्म तो रेक्टस होता है। रेक्टस का बेसिकली मीनिंग होता है towards the right, right side की तरफ, यानी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज तो आर को ओवरऑल दिमाग में रखेंगे क्लॉकवाइज। और अगर ये क्लॉकवाइज है तो ये जो एस है ये बेसिकली कैसा होगा, ये होगा एंटी क्लॉकवाइज। अब सीधा क्वेश्चंस में अप्लाई करके देखते हैं कि ये जो कॉन्फ़िगरेशन है ये निकालना कैसे है, how to do it.
सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बच्चों कि अगर हमारे सामने वेजन डैश आता है, वेजन डैश आता है तो ऐसे केस में हम r s configuration किस तरीके से निकालते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए हमारे सामने आ जाता है कुछ इस तरह का ही सिमिलर केस, और यहाँ पे ब्रोमीन है और ये सेंटर है कायरल। अब हमें इसका कॉन्फ़िगरेशन निकालना है, ठीक है। अब हमें जब इस कायरल सेंटर का कॉन्फ़िगरेशन निकालना है तो इससे जुड़े हुए जो चारों एटम्स हैं, ग्रुप्स हैं, वो हमें पता होने चाहिए। जैसे कि as you can clearly see, एक एटम जुड़ा हुआ है ब्रोमीन, इधर कार्बन है, इधर भी कार्बन है, तो यहाँ पे डैश पे भी कुछ होगा, वो होगा हाइड्रोजन। तो ध्यान रखिए कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, तो H यहाँ पे डैश में होगा और ब्रोमीन वेज में होगा। अब हमें क्या करना होता है, इस कायरल सेंटर से जुड़े हुए जो चार एटम डायरेक्टली, चार ग्रुप जो जुड़े, उनको हमें प्रायोरिटी देनी होती है। प्रायोरिटीज देने के लिए यहाँ पे जिन रूल्स को बोलते हैं, ये कौन से रूल फॉलो होते हैं, उनको बच्चों बोला जाता है CIP rules. CIP rules follow होते हैं। सिंपल शब्दों में यहाँ पे एटॉमिक नंबर जिसका हाई होगा उसको प्रायोरिटी मिलेगी। तो यहाँ पे पहला प्रायोरिटी मिलेगा ब्रोमीन को, फर्स्ट तो इसको मिलेगा, सेकंड किसको मिलेगा? अब इधर दोनों के दोनों कार्बन है भाई, अगर दोनों कार्बन्स हैं तो उससे अगले एटम्स को देखो। इस कार्बन से जो अगले तीन एटम्स डायरेक्टली जुड़े हैं वो हैं छोटूस यानी H, लेकिन इस कार्बन से, राइट वाले कार्बन से जो तीन एटम्स डायरेक्टली जुड़े हैं वो कौन-कौन है बच्चों? वो है दो तो हाइड्रोजन, लेकिन एक हमारे पास क्या है, कार्बन। हेंस राइट साइड में आप देख सकते हो naturally there are more number of atoms जिनका एटॉमिक नंबर क्या है, ज्यादा है। तो नेचुरली ये जो पूरा ग्रुप इथाइल है इसको प्रायोरिटी नंबर टू मिलेगा और ये जो मिथाइल है इसको मिलेगा थ्री। और ये जो छोटू है इसका एटॉमिक नंबर लोवेस्ट है तो इसकी प्रायोरिटी क्या है, लास्ट है। तो जिसकी प्रायोरिटी बच्चों लास्ट होती है ना उसको बोला जाता है एलपीजी। एलपीजी का यहाँ गैस से कोई लिंक नहीं है, it is lowest priority group, है ना। मुझे इससे स्कूल की यादें ताज़ा हो गई। स्कूल में हम कई सारे हमारे फ्रेंड्स थे, बल्कि कई सारे नहीं, एक ही फ्रेंड था, उसको हम लुई भी बोलते थे, उसको हम एलपीजी भी बोलते थे, और वैसे उसका नाम था राहुल। तो होपिंग that Rahul ये वीडियो <laughs> नहीं देख रहा हो, तो उसको हम एलपीजी क्यों बोलते थे ये तो आप सभी समझ ही पा रहे होगे ना। तो यहाँ पे वन, टू एंड थ्री, अब क्या करना है, now what to do. तो आप ना दिमाग में अब वन को टू से, टू को थ्री से जोड़ते हुए एक लाइन ड्रॉ करो, एक कर्व ड्रॉ हो जाएगा। तो जब वन से टू, टू से थ्री जाओगे बच्चों तो डायरेक्शन क्या आ रही है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन आ रही है। ध्यान से देखिए सभी, वन से टू, टू से थ्री जाओगे तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन आ रही है, और अगर यहाँ क्लॉकवाइज डायरेक्शन आ रही है तो यहाँ पे इस कायरल सेंटर का कॉन्फ़िगरेशन होगा आर। क्या होगा बच्चों, आर होगा। अब यहीं पे ध्यान रखने वाली बात क्या है, अगर यहीं पे ये ब्रोमीन डैश पे है और ब्रोमीन अगर डैश पे होगा तो यहाँ पे नेचुरली, जरूरी नहीं आपको दिखाया जाए, पर अंडरस्टूड है कि यहाँ पे वेज में कौन है, छोटू है, ठीक है। अब प्रायोरिटीज उसी तरीके से दी जाएँगी, यहाँ पे नंबर वन आएगी, इधर ग्रुप को नंबर टू मिलेगा, इसको थ्री मिलेगा और छोटू को क्या मिलेगा, फोर नंबर मिलेगा। लेकिन बच्चों ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो एलपीजी है वो डैश की बजाय वेज पे है, यानी बिलो द प्लेन की बजाय आउट ऑफ द प्लेन आ जाएगा। अगर एलपीजी अबव द प्लेन है यानी वेज वाली पोजीशन पे है बच्चों, तो you have to reverse the answer to get the real configuration. मतलब यहाँ पे वन टू थ्री अगर आप जाओगे तो वैसे तो आना चाहिए आर, लेकिन एलपीजी अगर डैश की बजाय वेज पे होता है तो हमें आंसर रिवर्स करना होता है, यानी यहाँ the correct answer would be S, यहाँ हो जाएगा एस। अंडरस्टूड? तो लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप कहाँ होना चाहिए, डैश पे होना चाहिए, तब तो हमारा ये रूल जो है क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज फुलफिल होगा। अगर वो डैश की बजाय वेज पे आता है तो हमें क्या करना पड़ेगा, आंसर को रिवर्स करना पड़ेगा to get the real answer. अब एक डाउट आपके दिमाग में आ सकता है कि सर मान लो वो वेज या डैश में ना हो के ऑन द प्लेन हो, यानी ऑन द बोर्ड प्लेन या on the plane of paper हो, तो क्या करेंगे? इन दैट केस बच्चों हमें मॉलिक्यूल को रोटेट करना पड़ेगा in such a way so that, in such a way so that या तो वो एलपीजी डैश पे हो या एलपीजी वेज पे हो, है ना। तो lowest priority group should be always at dash, otherwise अगर वेज पे है तो आंसर रिवर्स आ जाएगा। चलिए कुछ और एग्जाम्पल से हम लोग सीखते हैं कि मान लीजिए हमारे पास कुछ इस तरह का एग्जाम्पल आता है। यहाँ पे हमारे पास है डैश में ब्रोमीन और यहाँ पे हमारे पास है वेज में क्लोरीन, और अब हमारे पास दो सेंटर कायरल है, ठीक है। अब इनका r s configuration हमें निकालना है, तो आप वीडियो को पॉज करके you can try this out कि कैसे हम निकालेंगे इस तरह के क्वेश्चन में, और इसके बाद फिर एक अगला क्वेश्चन भी हम लोग ट्राई करेंगे, will try the next one as well, और देखते हैं आप में से कौन-कौन स्टूडेंट उसको सही करता है और बड़ा ही मज़ा आएगा। यहाँ पे ये सेंटर कायरल है, है ना, और फिर हम फिशर प्रोजेक्शन में भी जानेंगे कि भाई r s configuration कैसे निकालते हैं, ठीक है। और इसके बाद आई थिंक आपसे सारे क्वेश्चन बन जाने चाहिए रिगार्डिंग r s configuration. यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हमें इस पर्टिकुलर सेंटर पे r s configuration निकालना है तो हमें क्या करना होगा। तो देखो यहाँ पे इस सेंटर से वही प्रायोरिटीज देनी है आसपास जुड़े हुए ग्रुप को। पहली तो ब्रोमीन को मिलेगी, बहुत हाई एटॉमिक नंबर है इसका। अब इधर देखो, इधर दोनों एटम सेम है, अगर दोनों एटम सेम है तो उससे अगले एटम्स देखो, क्लियर सी बात है यार, राइट वाले ग्रुप्स को सेकंड प्रायोरिटी मिल जाएगी, यहाँ पे मिलेगी थर्ड, और इसका जो एलपीजी है वो कहाँ पे आएगा? डैश की बजाय वेज पे आएगा ना, है ना बच्चों। तो यहाँ पे ध्यान रखना, एलपीजी नहीं तो धोखा दे सकता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे वन टू थ्री अगर क्लॉकवाइज जाएँगे तो आना चाहिएगा आर, लेकिन आर की बजाय एस होगा, क्योंकि जिंदगी में बहुत बार जो हम चाहते हैं वो होता नहीं है, है ना। तो क्लॉकवाइज से it should be R, but because of LPG it becomes S. यहाँ पे अगर देखते हैं इस कायरल सेंटर पे सोचो, सीएल को नंबर वन प्रायोरिटी मिलेगा क्योंकि यहाँ कार्बन है, डायरेक्टली जुड़े हुए एटम्स को कंपेयर करते हैं, यहाँ कार्बन है, ठीक है। अब दोनों कार्बन होने की वजह से हमें प्रायोरिटी किसको देनी पड़ेगी? अगले ग्रुप्स को देख के, ब्रोमीन वालों को। तो वन यहाँ, टू यहाँ, थ्री यहाँ आएगा, वन टू थ्री। डायरेक्शन देखो क्लॉकवाइज आ रही है बच्चों, कुछ ऐसी आ रही है, तो यहाँ पे आएगा आर, क्योंकि यहाँ का जो एलपीजी है यानी छोटू जो है वो किधर है? डैश पे है। तो एलपीजी का ध्यान जरूर रखिएगा, क्योंकि सिर्फ क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज से काम हमारा नहीं चलेगा, it won't work, है ना। अब यहाँ पे देखो, इसको ट्राई करो, ये वेज, ये डैश, और यहाँ पे एटॉमिक नंबर सभी के अपने को पता होने चाहिए। तो as you can clearly see कि यहाँ पे जो हाईएस्ट एटॉमिक नंबर हमारे पास है, आप देख सकते हो कि वो किसका होगा, क्लोरीन का होगा। अब वन के बाद यहाँ पे सल्फर का आएगा। अब थर्ड नंबर पे किसका रहेगा भाई? थर्ड नंबर पे किसका रहेगा? थर्ड नंबर पे यहाँ पे रहेगा फ्लोरीन का, फोर्थ नंबर पे रहेगा OH का। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एलपीजी हमारा है ना, वो एलपीजी ऑन द प्लेन है, यानी ये ना तो वेज पे है ना डैश पे है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ इस मॉलिक्यूल को रोटेट करना पड़ेगा, इस तरीके से रोटेट करना पड़ेगा ताकि ये जो OH है, एलपीजी है, या तो ये हमारा डैश पे चला जाए या हमारा ये वेज पे आ जाए, है ना। अब उसके लिए इसको झूले की तरह एज्यूम करो, और झूले को हमने यहाँ से घुमा दिया। ये झूले का मेन पाइप है, पोल है, जहाँ से सल्फर लगा हुआ है, और अब ये झूला ऐसे you know घूम गया। घूमने की वजह से आप समझ सकते हो कि ये किस तरह से घूम रहा है। It can, it will rotate like this, और जिसमें ये OH घूम के पीछे जा सकता है, यानी it can rotate like this, you can understand. तो रोटेट करो और उसके बाद सॉल्व द क्वेश्चन. रोटेशन करने के बाद क्या बनेगा वो मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। देखो रोटेशन करने से शेप पे कोई असर नहीं पड़ेगा, घुमाने को, झूले को कैसे भी घुमा सकते हो, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो ये जो OH है ये घूम के यहाँ आ जाएगा, ये जो फ्लोरीन है ये यहाँ आ जाएगा, ये क्लोरीन यहाँ आ जाएगा, and now you can solve this question. ठीक है, कमेंट सेक्शन में बता भी देना कि इसका आंसर क्या आया आपका। अब मान लीजिए हमारे पास आ जाता है फिशर प्रोजेक्शन, मान लीजिए हमारे पास फिशर प्रोजेक्शन आ जाता है, तो फिशर प्रोजेक्शन में क्या करना है? अरे भाई फिशर में भी आपको सेम चीज ही तो करनी है, वही कायरल सेंटर से जुड़े हुए चारों ग्रुप्स को आपको प्रायोरिटी देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो fluorine, chlorine, bromine, iodine, priority दो।
मजे से प्रायोरिटी दो। और प्रायोरिटी देने के बाद अब क्या करना है, एलपीजी का ध्यान रखना है। आप सभी को ये बात याद होगी कि फिशर प्रोजेक्शन में जो वर्टिकल लाइन होती है इस पे जो ग्रुप लाई करते हैं वो डैश पे लाई करते हैं, और जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है वो वेज पे लाई कर रहे होते हैं, है ना। तो यहाँ पे अगर हम देखें वन टू थ्री फोर, डायरेक्शन क्या आ रही है बच्चों, एंटी क्लॉकवाइज, और एलपीजी किधर है, डैश पे है। वर्टिकल लाइन मतलब डैश, तो कोई दिक्कत नहीं है, बिलो द प्लेन है, इट शुड बी एस, इसका कॉन्फ़िगरेशन आएगा एस, है ना। अब यहीं पे अगला सवाल आप सभी ट्राई करो, अगर आपके सामने कुछ ऐसा आ जाता है मान लो, तो क्या करोगे? यानी अगर हमारा एलपीजी वर्टिकल लाइन की बजाय हॉरिजॉन्टल लाइन पे आएगा, then what will happen, think about that, सोचिए उसके बारे में। Can you think about it? Yes. पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, और ये फोर्थ नंबर पे है भाई। एलपीजी वर्टिकल लाइन की बजाय हॉरिजॉन्टल पे है। हॉरिजॉन्टल वाले जो ग्रुप्स होते हैं बच्चों, ये क्या होते हैं, अबव द प्लेन होते हैं। अबव द प्लेन होते हैं, यानी आंसर हमें रिवर्स करना पड़ेगा। तो क्लॉकवाइज का आना चाहिए था आर, पर आएगा क्या, आएगा बच्चों S, it will be S. अब यहीं पे अगर मान लीजिए मल्टीपल कायरल सेंटर्स है फिशर के अंदर, मान लीजिए कुछ ऐसा है, यहाँ पे सी एस थ्री मान लेते हैं, फ्लोरीन है, क्लोरीन है, हाइड्रोजन है, और यहाँ पे भी सी एस थ्री है। अब हमारे पास ये दो सेंटर कायरल है, और अगर हमें इनका r s configuration निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? एकदम से मैंने वीडियो को ना फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। <laughs> तो यहाँ पे व्हाट डू यू थिंक? अच्छा, एक चीज़ मैं आप सभी को बता देता हूँ, अपना जो टेलीग्राम कम्युनिटी है बच्चों, उसका हिस्सा ज़रूर बन जाना। वहाँ पे मैं आपको टिप्स, ट्रिक्स, स्टडी मटेरियल बहुत कुछ शेयर करता हूँ। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उसका हिस्सा आप ज़रूर बन जाइएगा। तो भाई यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो भाई क्या करना होगा, वही सेम प्रायोरिटी का खेल। पहला प्रायोरिटी फ्लोरीन को मिलेगा। अब देखो ऊपर नीचे का दोनों कार्बन है, दोनों कार्बन है तो कार्बन के बाद यहाँ पे देखो ना क्लोरीन कितने बड़े बड़े एटॉमिक नंबर्स वाले ग्रुप है, तो नीचे वाले को मिलेगा, इस पूरे ग्रुप को मिल जाएगा टू, और यहाँ पे सी एस थ्री को मिलेगा थ्री, और छोटू को मिलेगा चार। एलपीजी कहाँ लाई कर रहा है? हॉरिजॉन्टल लाइन पे, यानी हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब क्या हुआ, अबव द प्लेन, यानी आंसर आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स। तो वन टू थ्री का डायरेक्शन देखो, वन से टू पे जाओ, टू से थ्री जाओ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन है बच्चों, आर आना चाहिए, पर आएगा क्या एस, क्योंकि जिंदगी में बहुत बार जो हम सोचते हैं वैसा होता नहीं है। बात समझ में आई क्या? तो इस तरीके से यहाँ पे ऐसा आएगा। सिमिलरली ये वाला जो नीचे वाला कायरल सेंटर है उसको भी आप निकाल सकते हैं, उसका भी r s configuration निकाल सकते हैं। तो बच्चों overall let me let me sum up.
What we have understood in R S configuration. देखिए R S configuration chiral centre के आसपास जो चारों ग्रुप्स हैं उसके कॉन्फ़िगरेशन को हमें बताता है। दो तरह की हो सकती है, आइदर आर और एस, और उसका मैंने डेमोन्स्ट्रेशन आप सभी को दिया। ये वेज एंड डैश में भी हम निकाल सकते हैं इसको, इसको हम फिशर प्रोजेक्शन के अंदर भी निकाल सकते हैं। मल्टीपल कायरल सेंटर है तो भी निकाल सकते हैं। और जब इसका आईयूपीएसी नेमिंग होता है उस नेमिंग में भी आ, ये जो कॉन्फ़िगरेशन है कई बार उसको लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो नंबरिंग होगी उसके हिसाब से हम लिख भी सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर इसका आईयूपीएसी नंबरिंग बात करें तो आईयूपीएसी नंबरिंग लेफ्ट से होगी because of the various rules. तो यहाँ पे हम इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो इस तरह से भी डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं, टू एस थ्री आर। तो two S three R, one R two S, two R four S, ये सब का मतलब ये है कि भाई जो सेकंड कायरल सेंटर है सेकंड नंबर पे, वहां कॉन्फ़िगरेशन एस है और थर्ड वाले पे आर है। तो कई बार क्वेश्चंस जो हैं वो इस तरह के भी आते हैं। तो क्वेश्चन कई तरह के आते हैं, बाकी again you have to practice more and more, बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। लेकिन बहुत भयंकर, बहुत difficult questions R S configuration से नहीं बनते हैं आपको, लेकिन you need to know कि कैसे हमें आर एस कॉन्फ़िगरेशन निकालनी है। तो होपिंग that इस छोटे से वीडियो से आप सभी के कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हुए होंगे। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लेक्चर छोटा सा कैसा लगा। नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए आपको ये भी कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर लेक्चर में। Bye bye, take care and love you all.